हेलो फ्रेंड्स, आप सभी देख रहे हैं Xmart Study YouTube channel. साथियों, एसएससी सीजीएल के टीयर वन का पेपर चल रहा है और अभी आपका पेपर जो है 25 और 26 सितंबर को होना बाकी है। आज के इस वीडियो में Top 70 क्वेश्चंस देखेंगे जीके के। gk gs के ये 70 क्वेश्चंस आपको बहुत ही सुपर फास्ट करवाएंगे, तो जिनका पेपर अभी बाकी है वो इस क्लास को ज़रूर देख लेना। और आपको बता दें कि मैंने बहुत सारे expected questions के सेट आपको करवाए हैं ऑलरेडी, उन सभी वीडियोस को क्लास के पहले आप देखकर जरूर जाना। तो चलिए बिना देरी किए हुए क्लास को शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस। आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को एक लाइक जरूर करना और क्लास पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? देखिए, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी, डायरेक्ट आपसे ये पूछा जा रहा है, तो करेक्ट आएगा दंती दुर्ग ने। ऑप्शन नंबर ए दंती दुर्ग, जिसने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। ठीक है, अगला है कृष्णा प्रथम, जो राष्ट्रकूट वंश का राजा था, उसने निम्नलिखित में से क्या बनवाया? तो भाई कृष्ण प्रथम ये राष्ट्रकूट वंश के ही राजा थे। ठीक है, उन्होंने निम्नलिखित में से क्या बनवाया था? तो देखो, एलोरा के शिव मंदिर, एलोरा का जो शिव मंदिर है उसका निर्माण कृष्ण प्रथम ने करवाया था और कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूट वंश के राजा थे, तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की रुई अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है, यह विचार किसका था? यानी इस कथन को किसने कहा था कि भारत की रुई अन्य रुइयों से अधिक सफ़ेद है? तो याद रखिए करेक्ट आएगा मेगास्थनीज ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा। मेगास्थनीज के द्वारा एक लिखी गई पुस्तक भी है जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, याद रखिएगा इंडिका। ठीक है, देखिए अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? तो भाई अंतिम मौर्य सम्राट की बात करें तो वो थे बृहद्रथ। ठीक है, बृहद्रथ की हत्या किसने की थी? तो पुष्यमित्र शुंग ने की थी एक सौ पचासी ईसा पूर्व में, यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे देखिए नेक्स्ट है, वल्लभी विद्या विश्वविद्यालय का विकास किसने कराया था? तो भाई वल्लभी विश्वविद्यालय जो है इसका विकास किसने कराया था? याद रखिएगा भट्टारक ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा, भट्टारक, जिन्होंने वल्लभी विश्वविद्यालय का विकास कराया था। अगला है कौन सा पीटक, देखिए कौन सा पीटक है जो नैतिक आचार संहिता के बारे में बताता है? देखिए पीटक की बात करें तो इसका संबंध है साथियों बौद्ध धर्म से। ठीक है, किससे है? तो भाई बौद्ध धर्म से संबंधित है ये। और इनमें से कौन सा वो पीटक है जो कि नैतिक आचार संहिता के बारे में बताता है? तो देखो करेक्ट आएगा Vinaya Pitaka. Option number B correct है, विनय पीटक। बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में कौन सा ग्रंथ बताता है? तो भाई बौद्ध ग्रंथ, बौद्ध धर्म की शिक्षाओं के बारे में इनमें से कौन सा ग्रंथ बताता है? तो देखिए करेक्ट आएगा option number C Sutta Pitaka. Option number C यहाँ आपका करेक्ट आएगा। आगे देखिए किन दो वंशों ने राष्ट्रकूटों के साथ उत्तर भारत का राज्य संभाला था? तो भाई वो दो वंश कौन से थे जिन्होंने राष्ट्रकूटों के साथ उत्तर भारत का राज्य संभाला था? तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
करेक्ट आएगा प्रतिहार वंश और पाल वंश। याद रखिएगा, किन दो वंशों ने राष्ट्रकूटों के साथ उत्तर भारत का राज संभाला था? तो प्रतिहार और पाल वंश के शासकों ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस राज्य के राजा ने देवपुत्र उपाधि को अपनाया था? तो भाई देवपुत्र उपाधि को किस राज्य के राजा ने अपनाया था? याद रखिए कुषाणों ने। ऑप्शन नंबर ए कुषाण शासकों ने। अगला क्वेश्चन है, महासंघिक निकाय कहाँ विकसित हुआ? तो भाई महासंघिक निकाय जो है ये कहाँ विकसित हुआ? तो करेक्ट आएगा वैशाली में। <coughs> ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, वैशाली। अगला क्वेश्चन है, चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके समय में हुई थी? तो देखिए चतुर्थ बौद्ध संगीति ईस्वी की पहली सदी में हुई थी, कुषाण शासक कनिष्क के समय में। Option number A Kanishka correct answer है। निम्नलिखित में भारत के बारे में सर्वप्रथम किस ग्रीक विद्वान ने लिखा? तो भाई भारत के बारे में सर्वप्रथम किस ग्रीक विद्वान ने लिखा था? याद रखना साइलेक्स ने। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आएगा, साइलेक्स। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? देखिए भारत में झंडा दिवस की बात करें तो ये 7 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी 7 दिसंबर। राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड का चेयरमैन कौन है? तो साथियों देखिए राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड का चेयरमैन कौन होता है? तो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, जैसे कि अभी नरेंद्र मोदी जी हैं। अगला क्वेश्चन है, परम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? तो परम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ है? तो ये साथियों भारत के केरल राज्य में स्थित है, याद रखिएगा। भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? देखिए भारत का पहला समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो करेक्ट आएगा साथियों समुद्री राष्ट्रीय उद्यान जो कि कच्छ की खाड़ी में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा। अगला है, फास्ट फूड से निपटने के लिए किस देश में आंदोलन चला है? तो भाई फास्ट फूड से निपटने के लिए किस देश में आंदोलन चलाया गया? तो करेक्ट आएगा इटली में। Option number A Italy. Ozone day मनाने की घोषणा किस प्रोटोकॉल में हुई थी? तो देखिए ओजोन डे मनाने की जो घोषणा है वो किस प्रोटोकॉल में हुई थी? याद रखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, option number B Montreal protocol. और मॉन्ट्रियल प्रोटो देखिए ओजोन दिवस की बात करें तो प्रत्येक वर्ष ये 16 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, आपको याद रखना है। और ये जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है इसकी घोषणा 1987 में हुई थी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बिली अर्जन सिंह का नाम किस राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित है? तो भाई बिली अर्जन सिंह की बात करें तो इनका संबंध किस राष्ट्रीय उद्यान से है? याद रखिए करेक्ट आएगा दुधवा राष्ट्रीय उद्यान से। ऑप्शन नंबर बी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए आपका करेक्ट आंसर होगा। आइए आपको बिली अर्जन सिंह के बारे में बता देते हैं कुछ जरूरी बातें। देखिए बिली अर्जन सिंह का जन्म 1917 में हुआ था। वो एक पूर्व शिकारी थे, ठीक है, किंतु एक छोटे तेंदुए के शिकार के बाद उनका हृदय परिवर्तन हो गया और उन्होंने दुधवा नेशनल पार्क की स्थापना के लिए अभियान चलाया। उन्हें 1976 और उन्नीस सौ निन्यानबे में, छियानबे में डब्ल्यू डब्ल्यू ने गोल्ड मेडल दिया और उन्हें उन्नीस सौ पंचानबे में पद्मश्री भी दिया गया। उनका निधन 2010 में हुआ, ये भी याद रखना। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की मुख्य बेंच कहाँ है? तो साथियों देखिए, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की मुख्य बेंच जो है वो आपका भोपाल में स्थित है। जैविक खेती के क्या फायदे होते हैं? अब देखिए, जैविक खेती जो होते हैं ये साथियों किफ़ायती होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए किफ़ायती होते हैं और किफ़ायती के साथ साथ ये कम प्रदूषक भी होता है, यानी जैविक खेती में कम प्रदूषक भी होता है, क्योंकि जैविक खेती में रासायनिक उत्पादों का प्रयोग न करके कंपोस्ट, जैविक खाद आदि का प्रयोग किया जाता है। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, किफ़ायती होते हैं, ठीक है, याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक सेकंड है ना। मोबाइल फ़ोन से उत्पन्न ई कचरे में कौन सा तत्व होता है? अब मोबाइल फ़ोन से उत्पन्न जो ई कचरा होता है उसमें कॉपर होता है। ऑप्शन नंबर एक कॉपर याद रखना। पर्यावरण संरक्षण आंदोलन में सहायक पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग के लेखक कौन थे? तो देखिए, पर्यावरण संरक्षण आंदोलन में सहायक पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग, इसके लेखक कौन थे? तो याद रखिएगा Russell Carson. Option number B correct होगा। कार्बन लेवी क्या है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए। कार्बन लेवी की बात करें तो ये कार्बन ईंधन पर लगने वाला टैक्स है, कर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग सुरक्षित क्षेत्रों में आता है? तो भाई याद रखिएगा, भारत के क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग है जो सुरक्षित क्षेत्रों में आता है? करेक्ट आएगा पाँच प्रतिशत, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला, जेट्रोफा के अलावा निम्नलिखित में से किस पेड़ के बीज का तेल भारत में सैकड़ों परियोजनाओं के लिए संयंत्र चालक के रूप में साबित हुआ है? तो जेट्रोफा के अलावा याद रखना ऑप्शन नंबर बी देखिए, पोंगामिया पिन्नाटा का तेल, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा, पोंगामिया पिन्नाटा के बीज का तेल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है 90 ईस्ट रिज, देखिए 90 ईस्ट रिज नामक जलमग्न ज्वालामुखी कटक किस महासागर में स्थित है? तो भाई 90 ईस्ट रिज नामक जलमग्न ज्वालामुखी कटक किस महासागर में स्थित है? याद रखिएगा हिंद महासागर में, ठीक है। बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। देखिए, अफगानिस्तान का हेलमंद प्रांत किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? याद रखिए करेक्ट आएगा अफीम की खेती के लिए, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, गुआनो नामक प्राकृतिक उर्वरक किस क्षेत्र में पाया जाता है? देखिए गुआनो नामक प्राकृतिक उर्वरक जो है ये पेरू के तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। लेटेराइट मृदा का निर्माण किस प्रकार होता है? तो लेटेराइट मिट्टी की बात करें तो इसका निर्माण लीचिंग के कारण होता है, लीचिंग के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, अफ्रीका के पेम्बा और जांजीबार द्वीप किसकी खेती व निर्यात के लिए जाने जाते हैं? तो साथियों अफ्रीका के पेम्बा और जंजीबार द्वीप जो हैं वो किसकी खेती व निर्यात के लिए जाने जाते हैं? तो भाई देखिए करेक्ट आएगा यहाँ ऑप्शन नंबर ए, लौंग की खेती के लिए।
समरकंद नामक स्थान मध्य एशिया में कहाँ पर स्थित है? तो याद रखिएगा समरकंद नामक स्थान मध्य एशिया में उज्बेकिस्तान में स्थित है। Option number C Uzbekistan. Richter scale की ऊपरी सीमा क्या है? देखिए रिएक्टर स्केल से भूकंप की तीव्रता का मापा मापा जाता है, ठीक है, और रिएक्टर स्केल की ऊपरी सीमा कोई भी नहीं है, इसकी कोई सीमा नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आएगा। मैं इसके बारे में आपको बता दूं, देखो रिएक्टर स्केल का निर्माण 1935 में अमेरिकी भूकंप शास्त्री चार्ल्स फ्रांसिस रिएक्टर ने किया था। हालांकि इस स्केल में 1 से 9 तक की संख्या दी गई है, परंतु इसकी कोई भी ऊपरी सीमा नहीं है। देखिए 7 मैग्नीट्यूड का जो भूकंप होता है वो 6 मैग्नीट्यूड के भूकंप से 10 गुना अधिक शक्तिशाली होता है, यह आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट है, देखिए फ्लूवियल, देखिए फ्लूवियल स्थलाकृतियों की रचना किसके द्वारा की जाती है? तो भाई फ्लूवियल स्थलाकृतियों की जो रचना है वो किसके द्वारा की जाती है? तो याद रखना जल के द्वारा। ऑप्शन नंबर भी करेक्ट आएगा, जल। ब्रिटेन और अर्जेंटीना के बीच निम्नलिखित में से किस द्वीप को लेकर विवाद है? तो भाई राइट आएगा फॉकलैंड द्वीप को लेकर, ऑप्शन नंबर डी। विश्व का सबसे बड़ा यूरेनियम उत्पादक देश कौन सा है? याद रखिएगा कजाकिस्तान। अगला क्वेश्चन है, गोल क्रांति का संबंध किससे है? देखिए गोल क्रांति का संबंध आलू उत्पादन से है साथियों, याद रखना। निम्नलिखित में से कौन भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है? तो भाई याद रखिए गल्फ स्ट्रीम। गल्फ स्ट्रीम जो है ये भारतीय मानसून को प्रभावित नहीं करता है। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो करेक्ट आएगा option number D Taraknath Das ji ने। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? याद रखिएगा संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? तो देखो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी भाग 20 में। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की थी? तो देखिए सम्राट हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित की थी, याद रखिएगा कन्नौज। लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो देखिए करेक्ट आएगा अनुच्छेद 108 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताला जल विद्युत परियोजना किस देश के साथ भारत की संयुक्त परियोजना है? तो साथियों ये जो ताला जल विद्युत परियोजना है ना, देखिएगा ये याद रखना भारत और भूटान की संयुक्त परियोजना है, ऑप्शन नंबर बी। जब राजा बोडियार ने मैसूर राज की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? तो देखिए करेक्ट आएगा वेंकट द्वितीय, ऑप्शन नंबर डी। मतविला प्रहसन नाटक का रचयिता कौन था? याद रखिए मतविला प्रहसन नाटक के रचयिता थे महेंद्र ब्रह्मण प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो भाई गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कपिल वस्तु में की गई थी। एक इतिहासकार ने, ठीक है, पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन थे? तो देखिए करेक्ट आएगा option number B Kashiraj Pandit. Kashiraj Pandit जिन्होंने साथियों पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई थी 1761 में, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, उसको स्वयं देखा था, याद रखना।
संयुक्त राज्य अमेरिका में शून्य आधारित बजट तकनीक को सर्वप्रथम कब अपनाया गया था? तो साथियों याद रखिएगा, करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए 1877 में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आएगा साथियों, याद रखना है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान कौन सा था? तो मुगल शासक अकबर का सबसे अंतिम विजय अभियान था आसिर आसिरगढ़ विजय अभियान। चौदह वर्ष से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखानों में काम करते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है? तो करेक्ट आएगा शोषण के विरुद्ध अधिकार का। आगे देखिए, किसने मुखलिसपुर से लोहागढ़ नामक मजबूत किला बनवाया था? तो करेक्ट आएगा साथियों बंदा बहादुर ने, जिनका पूरा नाम था वीर बंदा वैरागी। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागालैंड राज्य के संबंध में विशेष उपबंधों का प्रावधान किया गया है? तो देखिए करेक्ट है अनुच्छेद 371 का क में, याद रखिएगा। आगे देखिए, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है किसके द्वारा? तो भाई भारत के जो उपराष्ट्रपति है इनका चुनाव किया जाता है संसद के सदस्यों के द्वारा, याद रखना। आगे देखिए, दो देशों के बीच वस्तु विनिमय को क्या कहा जाता है? याद रखना, दो देशों के बीच वस्तु विनिमय को व्यापार परिणाम कहा जाता है, याद रखना, व्यापार परिणाम। अगला है, राजा राम मोहन राय और डेविड हेयर निम्नलिखित की स्थापना से जुड़े थे। यानी राजा राम मोहन राय और डेविड हेयर ने इनमें से किसकी स्थापना की थी? तो देखिएगा करेक्ट आएगा हिंदू कॉलेज की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे कुछ विचारकों ने प्रच्छन्न बोध की संज्ञा दी है? तो भाई निम्नलिखित में से किसे कुछ विचारकों ने प्रच्छन्न बोध की संज्ञा दी? तो करेक्ट है शंकराचार्य, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी 1907 ईस्वी में। राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता? तो भाई देखिएगा करेक्ट आएगा धन विधेयक को, ठीक है। आगे देखिए, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी इंग्लैंड में। हिमालय काट कर एवं बह कर आने वाली नदियां कौन सी है? तो देखिए ब्रह्मपुत्र नदी, सतलज नदी और सिंधु नदी, ये तीनों जो है तिब्बत से आती है और हिमालय काट कर बहकर भारत में आती है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आएगा। भारत में खनिज के तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार के चट्टानों में पाए जाते हैं? याद रखिए करेक्ट आएगा अवसादी चट्टानों में। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? देखिएगा पुरानी जलोढ़ मिट्टी जो होती है इसको बांगर के नाम से जाना जाता है। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? याद रखिए गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की जो संयुक्त जलधारा है उसको मेघना के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी मेघना। शर्करा फैक्ट्रियों की अधिकतम संख्या कहाँ है? तो भाई देखिए शर्करा फैक्ट्रियों की अधिकतम संख्या जो है ये आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए। भारतीय संविधान के मूल कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए? यानी भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को कब जोड़ा गया? करेक्ट है 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग का गठन किया जाता है किसके समय, कितने समय के लिए? तो भाई याद रखना पाँच वर्ष की अवधि के लिए।
किस पुर्तगाली गवर्नर ने नीले पानी की नीति अपनाई थी? तो भाई देखिएगा, करेक्ट आएगा साथियों फ्रांसिस्को डी अल्मेडा ने। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय निम्नलिखित में से किसकी शिक्षाओं के द्वारा फैला था? तो महाराष्ट्र में जो भक्ति संप्रदाय है, ठीक है, या फैला था, वो किसकी शिक्षाओं के द्वारा? तो संत ज्ञानेश्वर की शिक्षाओं के द्वारा। विजयनगर का अपने स्थापना से लेकर पतन तक किस राज्य के साथ संघर्ष चलता रहा? तो राइट है बहमनी राज्य के साथ। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो साथियों याद रखिए, करेक्ट आएगा अमेरिका के संविधान से। आज की इस वीडियो में Top 70 क्वेश्चंस थे आपके सीजीएल पेपर के लिए, जिनका पेपर अभी बाकी है उनके लिए। इससे पहले मैंने बहुत सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के सेट्स आपके लिए प्रोवाइड करा दिया है ऑलरेडी, उनको आप नहीं देखें तो ज़रूर देख कर जाना पेपर से पहले। वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। और अभी एसएससी एमटीएस का अब सीरीज शुरू होगा, तो साथियों जितने साथी नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लेना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम साथियों।